Hello friends, welcome to my channel some useful tips by Jayanti. अक्सर आपने नोटिस किया होगा खाने किचन में कोई भी खाने का सामान खुला रह जाता है या फिर कुछ सामान गिर जाता है तो उसमें चींटियाँ लग जाती हैं। और कभी-कभी तो आपने ये भी नोटिस किया होगा कि कभी-कभी चीनी के डब्बे में चींटियाँ लग जाती हैं, जिस बर्तन में आपने रोटियाँ रखी होती उसमें चींटियाँ लग जाती हैं। और ये सब छोड़िए, मिठाई और बिस्किट नमकीन को भी चींटियाँ नहीं छोड़ती। तो फिर ऐसे में हम क्या करें, कैसे चींटियों से हम अपने खाने को प्रोटेक्ट करें, कैसे हम अपने खाने की चीज़ों को चींटियों से बचाएं, इसके लिए मैं आपके लिए कुछ उपाय लेकर के आई हूँ जो इस वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। अगर आप उन उपायों को अपनाते हैं तो फिर आपके जो चींटी लगने की समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान देना है, जैसे बिस्किट, नमकीन या फिर कोई ऐसा सामान जिसमें चींटी बहुत ज़्यादा लगती है, आपको उसको हमेशा एयर टाइट कंटेनर में रखना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको साफ़ सफाई का भी ध्यान रखना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी मीठा किचन में कहीं गिर जाए तो आपको उसे अच्छे से साफ़ कर लेना चाहिए। अब मैं आपको कुछ उपाय बताती हूँ जिसकी वजह से चींटियाँ भाग जाएंगी। अगर आपको घर में कहीं पर बहुत ज़्यादा चींटियाँ दिख रही हैं तो आप थोड़ा सा सूखा आटा लेकर के उस जगह में छिड़क देते हैं तो उससे भी चींटियाँ भाग जाती हैं। अगर आपको घर में कहीं पर लाल चींटियाँ नज़र आती हैं और आप वहाँ पे हल्दी का छिड़काव करते हैं तो उससे लाल चींटियाँ चले जाती हैं। इसके अलावा आप सफ़ेद सिरका और पानी को बराबर मात्रा में मिला लीजिए और जहाँ जिस जगह से चींटियाँ आ रही हैं उस जगह को अच्छे से पोंछ दीजिए, वहाँ पर पोछा लगा दीजिए तो उससे भी चींटियाँ रास्ता भटक जाती हैं और वहाँ से चले जाती हैं। इसके अलावा अगर हम चींटियों वाली जगह पे तेज पत्ते के टुकड़े डाल देते हैं तो उससे भी चींटियाँ चली जाती हैं। चींटियों को भगाने के लिए आप कपूर का भी यूज़ कर सकते हैं। जिस जगह से आपको चींटियाँ भगानी हो वहाँ पर अगर आप कपूर रख देते हैं तो उससे भी चींटियाँ भाग जाती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपनी डेली लाइफ से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मेरे channel some useful tips by Jayanti को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपसे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। आइए और देख लेते हैं और क्या उपाय रहेंगे जिससे हमारे घर से चींटियाँ भाग सकती हैं। चींटियों को भगाने के लिए आप बेकिंग सोडा और चीनी का को पीस के उसका पाउडर बना लें, उन दोनों को बराबर मात्रा में मिक्स कर लीजिए और उसके बाद घर में जहाँ पर भी दरारें हैं, वो खिड़की में, कोनों में, वहाँ पर उसका छिड़काव कर दें तो उससे भी चींटियाँ भाग जाती हैं, आपके घर में नहीं आती हैं।
फ्रेंड्स, इसके अलावा आप नींबू के छिलके का भी यूज़ कर सकते हैं चींटियों को भगाने के लिए। जिस जगह से चींटियाँ आ रही हों, अगर आप वहाँ पे नींबू के छिलके रख दें तो उससे भी चींटियाँ भाग जाती हैं। इसके अलावा चींटी भगाने के लिए आप पुदीने के पत्तों का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको पुदीने के पत्तों को सुखा के रख लेना है और जब वो सूख जाए आपको उसे हाथ से पीस के उसका पाउडर बना लेना है और जिस जगह पे चींटियां आती हैं आपको वहाँ पे उसका छिड़काव करना है, उससे भी चींटियां भाग जाती हैं। ये मैंने आपके साथ कुछ उपाय डिस्कस किए थे जिसकी वजह से आप अपने घर से चींटियों को भगा सकते हैं। इसमें से आपको सबसे अच्छा तरीका चींटी भगाने का कौन सा लगा ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल सम usefultipsbyjayanti1100 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप अभी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching.